हेलो गाइस, तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा अगर आपको भी यहाँ पे गूगल में या google chrome में Safe browsing का जो प्रॉब्लम है वो आता है, कोई कोई साइट आपको यहाँ पे ओपन नहीं होती है, तो आज मैं बताऊंगा आपको कि आपको यहाँ पे कौन सी सेटिंग करनी है अपने गूगल के अकाउंट में या ब्राउज़र में आपको कौन सी सेटिंग करनी है जिससे आप यहाँ पे Safe browsing का फीचर जो है वो एनेबल या डिसेबल कर सकते हो। ये मैं आपको बताऊंगा, इस वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा कि ये कैसे करना होता है। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर चैनल में पहली बार चैनल को subscribe करना, वीडियो को लाइक करना, क्योंकि मैं इस चैनल पे ऐसे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस अपलोड करता ही रहता हूँ। तो चलिए मैं आपको बताऊँगा आपको क्या करना है। यहाँ से आप सबसे पहले आपको जाना है, देख सकते हो गूगल पे या chrome में। उसके बाद यहाँ पे आओगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस होता है। उसके बाद आपको नीचे दिखेगा थ्री डॉट या ऊपर होगा थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेटिंग का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो आप देख सकते हो जब आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ से आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है आपके सामने जो है, यहाँ सारे बहुत सारे ऑप्शन है। यहाँ से आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप होगा Safe browsing, देख सकते हो यहाँ पे Safe browsing है, इस पर क्लिक करना है। तो Safe browsing में क्लिक करने के बाद यहाँ से आप देख सकते हो यहाँ से आपको कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, इन्हेंस्ड प्रोटेक्शन। अगर ये आप ये इन्हेंस्ड प्रोटेक्शन को जो यहाँ पे है एनेबल करके रखो रखोगे तो उसके बाद आपको यहाँ पे क्या होगा, जो आप यहाँ से Safe browsing है आप यहाँ से कुछ ही साइट्स जो है वो यहाँ से विजिट कर सकते हो। अगर आप रखोगे यहाँ पे स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड प्रोटेक्शन तो इसमें भी आपको यहाँ से कुछ कुछ जो रिस्ट्रिक्शंस है वो देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हो नो प्रोटेक्शन। अगर ये वाला ऑप्शन लास्ट वाला ऑप्शन आप करोगे उसके बाद क्लिक करने के बाद टर्न ऑन करना है, टर्न ऑफ कर देना है। उसके बाद आपको करना है डन। उसके बाद यहाँ से आपको जो है नो प्रोटेक्शन आपके डिवाइस में एनेबल हो गई है, यानी कि जो Safe browsing की प्रॉब्लम आपको होती है वो आप इजीली अब यहाँ से आपको वो प्रॉब्लम नहीं आएगी क्योंकि वो आ, आपने यहाँ से टर्न ऑफ कर दी है। अगर आपको फिर भी कभी भी ये बंद करना है या इनेबल करना है, आपको सिंपली जो मैंने प्रोसेस बताया है उसको यहाँ से आपको क्या करना होता है, चेक नो करने के बाद यहाँ से कुछ ऐसा इंटरफेस आता है। तो यहाँ से आपको दिखा देगा कि सेफ क्या है क्या नहीं है, यानी कि आपका जो क्या क्या सेफ है। तो देख सकते हो यहाँ पे मुझे Safe browsing में भी यहाँ पे मुझे रेड आ रहा है एंड पासवर्ड में भी रेड आ रहा है। ये क्यों आ रहा है? क्योंकि यहाँ से मैंने जो प्रोटेक्शन है वो यहाँ पे कोई प्रोटेक्शन नहीं रखी है, इसलिए यहाँ से ये दोनों जो है यहाँ से रेड आने लगे हैं। तो इनको आप यहाँ से सिंपली इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से यहाँ से आप एनहेंस्ड प्रोटेक्शन पे क्लिक करके इसको फिर से आप एनेबल कर सकते हो और फिर से आप Safe browsing आप ये जो कर सकते हो कुछ ही साइट्स का विजिट। तो ऐसी थी कुछ सेटिंग्स जो मैंने आपको बताई है, आपको अपनी फ़ोन की सेटिंग में ही मिलेगी, गूगल की सेटिंग में ही मिलेगी, जो आप easily turn on turn on and turn off कर सकते हो। ये बाय डिफ़ॉल्ट ही होता है यहाँ पे मोबाइल की सेटिंग्स में। तो I hope कि आपको ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पे पहली बार चैनल को subscribe करना। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।